गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हमारा जो नया टॉपिक है वो है कुछ important interview question and answers. जो क्वेश्चंस हमारे इंटरव्यू में पूछे जाते हैं उनके कुछ आंसर्स हैं, हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे आज। तो पहला क्वेश्चन है why concrete cover is provided to reinforcement. हम कंक्रीट कवर रिइंफोर्समेंट में क्यों प्रोवाइड करते हैं? तो उसका आंसर जो होता है protect the rebar against corrosion, कि उसमें कोरोजन अलग है, and provide resistance against fire, fire के अगेंस्ट रेजिस्टेंस, सो इसलिए हम कंक्रीट कवर प्रोवाइड करते हैं। सेकंड क्वेश्चन जो हमारा है equation use for calculating unit weight of steel bar. Unit weight of steel bar हम कैसे कैलकुलेट करें? इक्वेशन होता है capital D square divide by 162। ठीक, अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा साइज ऑफ कंक्रीट क्यूब। जिस कंक्रीट क्यूब का साइज क्या होता है जिससे हम टेस्ट करते हैं, तो ये होता है 115 centimetre into 15 centimetre into 15 centimetre. कई जगह इसको एम एम में लिखा होता है, एम एम में आएगा तो 150 M M, 150 M M into 150 M M. ठीक, अपने अगले, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि what do you do if any concrete fail in 28 days compressive strength test. तो आप क्या करेंगे कि अगर कोई कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट फेल कर जाता है, एज इंजीनियर आप कहीं काम करते हैं तो आप क्या करेंगे? तो इसका आंसर होगा if the concrete fail in strength test I will conduct a core cutter test. Core cutter test को आप कंडक्ट करेंगे and send report to your higher authorities कि ये कंक्रीट क्यों फेल किया, हमने कोर कटर, कोर कटर टेस्ट किया तो रिपोर्ट आई और अपने आप हायर अथॉरिटी को सेंड कर देंगे। अगला क्वेश्चन ये आपसे पूछा जा सकता है इंटरव्यू में, डेंसिटी ऑफ स्टील क्या होती है? डेंसिटी ऑफ स्टील, तो उसके वैल्यू होती है seven eight five zero kilo newton, kilogram per metre cube. Density of concrete पूछा जाता है, रिइंफोर्स कंक्रीट एक प्लेन होता है और एक रिइंफोर्स्ड होता है, तो रिइंफोर्स का जो वैल्यू होती है 25 kilo newton per metre cube होती है। अगला क्वेश्चन है in F E four one five steel grade, in F E one four one five steel grade, in F E four one five steel grade, four one five indicate, four one five क्या इंडिकेट करता है? तो 415 हमारा क्या इंडिकेट करता है? Tensile strength of steel, tensile of strength of steel को बताता है। अगला important question, volume of 50 KG bag of cement, मतलब एक 50 केजी बैग का वॉल्यूम कितना होगा? तो point zero three five metre cube. अब आते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ कि in residential building average value of stair width, average value of stair width कितना होगा? 900 एम एम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है the slope of stair should not exceed. The जो हम स्टेयर्स अपने घरों में देते हैं या सीढ़ियां देते हैं तो उसके लिए एक रिकमेंडेशन दी गई है कि इसका जो स्लोप है 40 एम एम से 40 डिग्री से ज्यादा नहीं होना चाहिए। और ये किसके किसके बीच में लाई करना चाहिए? 25 डिग्री से लेकर 40 डिग्री के बीच में। ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है। ये होता है 25 डिग्री से लेकर 40 डिग्री के बीच में ये होता है, जब मिनिमम 25 डिग्री और मैक्सिमम 40 से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अब अगला क्वेश्चन है minimum diameter of steel in column. Minimum diameter of steel in column, steel जो हम रिइंफोर्समेंट यूज करते हैं कॉलम में उसका मिनिमम डायमीटर कितना होता है, 12 एम एम से कम हमको नहीं लेना होता है। उसी से रिलेटेड अगला क्वेश्चन है कि minimum number of bar in circular column, यानी अगर एक सर्कुलर कॉलम है तो इसमें मिनिमम नंबर ऑफ बार हम कितना लेंगे, तो मिनिमम नंबर ऑफ बार हम 6 लेंगे, 6 से कम हम बार नहीं ले सकते हैं, ठीक है। Minimum number of bar in rectangular column, नहीं अगर यही सर्कुलर कॉलम है और जब रेक्टेंगुलर कॉलम हो जाएगा तो मिनिमम नंबर ऑफ बार कितना होगा, तो ये हम क्वेश्चन पूछे minimum number of bar in rectangular column, तो जब रेक्टेंगुलर कॉलम होता है तो मिनिमम नंबर ऑफ बार हमारा 4 हो जाता है, ठीक। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स में भी सारे क्वेश्चन आते हैं और आपके interview में भी आपसे पूछे जाते हैं। अब आता है question standard size of brick. Brick का स्टैंडर्ड साइज कितना होता है, तो 19 centimetre into 9 centimetre into 9 centimetre. अगला क्वेश्चन जो हमारा है full form of UTM. Full form of UTM को हम क्या फुल फॉर्म में बोलते हैं, तो यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन। कई लोग इसको यूनिफॉर्म कर देते हैं तो यूनिफॉर्म गलत होता है, यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन। अगला क्वेश्चन है हमारा कि सीमेंट एक्सपायर्स आफ्टर, सीमेंट कितनी देर दिन बाद एक्सपायर होने लगता है, उसकी स्ट्रेंथ घटने लगती है, आफ्टर 3 मंथ, ठीक। अगला क्वेश्चन है maximum free fall of concrete allowed in, मतलब अगर कंक्रीट को हम ऊपर से नीचे की तरफ गिराते हैं तो मैक्सिमम कितना फ्री फॉल अलाउड है, तो 1.5 मीटर, क्योंकि one five five, one point five metre से ऊपर से जब हम इसको गिराएँगे तो इसमें सेग्रीगेशन की कंडीशन आ जाएगी। किसकी कंडीशन आ जाएगी, सेग्रीगेशन की कंडीशन। अगला जो क्वेश्चन है हमारा instrument used for level work on construction site. Level work construction site पे करने के लिए हम कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, डम्पी लेवल, ठीक। अगला जो क्वेश्चन है हमारा full form of AAC. Full form of AAC अक्सर interview में पूछा जाता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, तो autoclave aerated concrete, autoclave aerated concrete. उसी तरह फुल फॉर्म एनडीटी का क्या होता है, एनडीटी नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट, ठीक है। एनडीटी का फुल फॉर्म हो गया नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट। चलिए अब अपने हम अगले सेट ऑफ क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। अगला सेट ऑफ जो क्वेश्चंस है हमारा वो है फुल फॉर्म ऑफ जेसीबी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जाता है। Full form of JCB Joseph Cyril Bamford, ये आपको याद रखना होगा क्योंकि आपको कई बार interview में क्वेश्चन पूछा जाता है। Test is conducted to determine the bearing capacity of the soil. कौन सा टेस्ट किया जाता है बियरिंग कैपेसिटी ऑफ सॉइल के लिए? प्लेट लोड टेस्ट हम लोग करते हैं, ठीक है। Ring and ball test is conducted on which construction material, यानी रिंग एंड बॉल टेस्ट किस construction material, ring and ball test is conducted on which construction material, किस कंस्ट्रक्शन मटेरियल के लिए ring and ball test use करते हैं, वो बिटुमिन के लिए करते हैं, बिटुमिन के लिए। अगला क्वेश्चन जो है हमारा minimum hook length as per IS code. Minimum hook length कितना होता है IS code के हिसाब से? 75 एम एम। लीस्ट, अगला क्वेश्चन जो हमारा है least count of dumpy level, least count dumpy का कितना होता है? 5 एम एम।
Full form E of EGL, EGL का फुल फॉर्म क्या होता है, ये अक्सर पूछा जाता है, existing ground level, existing ground level. अगला जो क्वेश्चन है हमारा, number of bricks used in 1 metre cube of brick work, यानी वन, एक मीटर क्यूब के ब्रिक वर्क में हमारा कितना नंबर ऑफ ब्रिक्स यूज होता है, तो 500। Normal consistency of Portland cement, Portland cement की जो नॉर्मल कंसिस्टेंसी, कंसिस्टेंसी होती है वो कितनी होती है, 25%। Expansion of, expansion in Portland cement is tested by, जो सीमेंट में, पोर्टलैंड सीमेंट में जो एक्सपेंशन होता है वो किस टेस्ट के द्वारा हम निकालते हैं, साउंडनेस टेस्ट के द्वारा। एक क्वेश्चन यहाँ से और बनता है कि मैक्सिमम कितना होता है एक्सपेंशन, अगर पोर्टलैंड सीमेंट है तो मैक्सिमम एक्सपेंशन जो होता है वो कितना होता है, 10 एम एम होता है। ठीक, अगला क्वेश्चन है, as per I S code full strength of concrete is achieved after, मतलब I S code के अकॉर्डिंग हमारा जो कंक्रीट है वो फुल स्ट्रेंथ में कब आता है, आफ्टर 28 डेज। जो 28 डेज है हमारा वो 28 डेज जो क्या वो हमारा स्टैंडर्ड है। ठीक, minimum grade of concrete used for RCC work, minimum grade of concrete used for RCC work, ये क्वेश्चन अक्सर कंपटीशन में भी पूछा जाता है, आपके इंटरव्यू में पूछा जाता है। एम ट्वेंटी ग्रेड जो मिनिमम होता है वो आरसीसी वर्क में minimum M twenty grade use करते हैं, उसकी या उस या एम ट्वेंटी ग्रेड या उससे ऊपर की कंक्रीट हम आरसीसी वर्क में यूज करते हैं। एक छोटा सा क्वेश्चन और बचा हुआ है हमारा कि full form of DPR, full form of DPR, DPR का फुल फॉर्म क्या होता है, तो डीपीआर का फुल फॉर्म होता है डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट। कई लोग यहाँ कंफ्यूज होते हैं, डेली प्रोजेक्ट रिपोर्ट कर देते हैं, तो daily project, daily project report is wrong, detailed project report. तो आज के लिए ऑब्जेक्टिव और हमारे जो क्वेश्चन हैं इतने ही हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में हम और क्वेश्चंस लेके आएँगे। Thank you.